बेस में One Nation One Education Board, One Nation One Slabers, One Nation One Curriculum लागू करने की मांग वाली PIL पर कोट में सुनवाई हुई है हमने ये मांग किया है कि Right to Education Act को बदल के Right to Equal Education मनाया जाए और पूरे देस में Slabers कामन किया जाए बंगाल वाला बंगाली में पढ़े, गुजरात वाला गुजराती में पढ़े, महराष्टा वाला मराठी में पढ़े, तमिल नाडू वाला अपनी तमिल में पढ़े लेकिन Slabers और करिकिलम एक समान होना चाहिए Physics का, Chemistry का, Math का, Geology का, Botany का, English का, Hindi का, Sanskrit का ये सारे Slabers कामन होने चाहिए पूरे देस में और वो इसलिए जरूरी है क्योंकि सारे के सारे कम्टीटीब जो एक्जाम हो रहे है उनका पेपर एक हो रहा है Engineering का एकी एक्जाम होता है पूरे देस के लिए Medical का एकी इंट्रेंस एक्जामनेशन होता है पूरे देस के लिए NDA का एकी एक्जाम होता है पूरे देस के लिए इसी तरीके से IES का जो पेपर होता है वो सबके लिए कामन होता है PCS का पेपर सबके लिए कामन होता है Bank का पेपर सबके लिए कामन होता है रेलवे का पेपर सबके लिए कामन होता है और अब तो युनिवस्टी में अडमिशन के लिए कामन जो C.U.E.T. हो रहा है वो भी सबके लिए एक पेपर कामन है अब जब इंट्रेंस इग्जामिनेशन का पेपर एक है तो फिर अलग-अलग स्लेबस क्यों पढ़ाया जा रहा है C.B.S.C. कुछ अलग पढ़ा रहा है I.C.S.C. कुछ अलग पढ़ा रहा है U.P. Board अलग पढ़ा रहा है Bihar Board अलग पढ़ा रहा है Bengal Board अलग पढ़ा रहा है और सारी पढ़ाई करने के बाद जब बच्चा जाएगा एक्जाम देने उसके लिए सब के लिए एक पेपर होगा अगर पेपर सीबीसी के पैटरन पे सेट होता है तो बाकि स्टेट बोर्ड वालों को एकोल अपर्चुंटी नहीं मिलती अगर जो इंटरेंस इजामनेशन का पेपर है इंजिनिंग का मेडिकल का इंडिये का बैंक का रेल्वे का अगर आईसीजी बोर्ड के पैटरन पर होता है तो सीबीसी बोर्ड वालों को और बाकि स्टेट बोर्ड वालों को फिर इकोल अपर्चुंटी नहीं मिलती राइट तो एजुकेशन हमारा फंडामेंटर राइट है इसलिए हमने कोट से यह कहा है कि आप केन सरकार को निर्देश दीजे NCRT को कहिए एक कामन स्लेबस कामन करिकिलम तैयार करें आज की डेट में जो नवोदे स्कूल है वो पूरे देश में उसका स्लेबस कामन है जो आपका केंद्री विद्याला है उसका स्लेबस भी कामन है और अगर आप बाहर देखिए अमेरिका में युनिफॉर्म एजुकेशन है चाइना में युनिफॉर्म एजुकेशन है फ्रांस में युनिफॉर्म एजुकेशन है जापान में युनिफॉर्म एजुकेशन है सिं अच्छा हो पढ़ने में, बिना कोचिंग के वो इंजिनिंग क्वालिफाई नहीं कर पाता, क्योंकि वो यूपी बोर्ड का बच्चा कितना भी अच्छा हो एक्सपर्ट पढ़ने में, लेकिन पेपर जो सेट हुआ वो तो सीवेसी के पैटन पर हुआ, तो फिर वो पढ़ने से हर साल का, अगर वन नेशन वन स्लेबस हो जाएगा, और जो पढ़ाया जाएगा, यही पूछा जायगा, तो लोग कोचिंग नहीं करेंगे, जो मेहनती बच्चे होंगे, वो अपनी पढ़ाई करेंगे, और उसके बाद इंटरेंस क्वालिफाई कर लेंगे, ल इसका मेन ये कारण है कि कोचिंग माफियाओं ने पूरी हमारे एजूकेशन सिस्टम को हैजेक किया हुए और दूसरी बात ये भी है जो बुक माफिया है ये नहीं चाहते कामन श्लेबश कामन कर्किलम हो जाएगा और श्लेबश कांस्ट रहेगा दो साल-3 साल-4 साल तक वही रहेगा तो फिर जो पॉब्लिसर हैं की किताब कोई नहीं खरीदेगा लोग NCRT किताब खरीद लेंगे जो एन-सी-्या-इटी छाप स्कूल माफिया नहीं चाहते हैं कि उनकी दुकान चलती रहे इसलिए नसी बोड़ वाले चाहते हैं और इसका नतीजा यह हो रहा है आम जनता आम बच्चा पिस रहा इस पूरे माफिया राज में इसलिए मैं कोट से निविधन किया है कोट ने केन सरकार के सिछा मंत्राले को और कानून मंत्राले को चार हपते के अंदर जबाब दाखिल करने के लिए कहा है NCRT, CBSC Board और ICSC Board को बोला है चार हपते के अंदर जबाब दाखिल करिए दिल्ली सरकार को भी बोला है कि आप भी अपना स्टैंड क्लियर करिए आप क्या चाहते हैं आप One Nation One Slabers, One Nation One Curriculum चाहते है या नहीं चाहते आप One Nation One Education Board चाहते है नहीं चाहते और चार हपते के बाद जबाब आ जाएगा फिर 11 दिसंबर को इसकी अगली सुनवाई होगी मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ इस वीडियो को जंजन पहुंचाईए इस वीडियो को घर घर पहुंचाईए कामन स्लेबस होगा, कामन करकिलम होगा तो सबको इकुल अप और चिंटी मिलेगी युनिफॉर्म एजूकेशन से सबसे बड़ा फायदा होगा जातिवाद खतम होगा, क्लासेज खतम होगी, भाशावाद खतम होगा, छेत्रवाद भी खतम होगा और जिहाद और मुजहवी उनमाद भी खतम होगा, युनिफॉर्म स्लेबस होगा, मंत्री और संत्री के बच्चे की एक किताब होगी, युनिफॉर्म स्लेबस का मतलब यह हुआ, कि सिक्षक का बेटा और सिक्षा मंत्री का बेटा एकी किताब पढ़ेगा, युनिफॉर्म सिच्था से ही भारत में शांती आएगी समान सिच्था से चलना है मदर्सा सिक्छा चलना और मिसन्दी इक्छा चलना यह मैकाले दिच्छा खतम होनी चाहिए मिसन्दी इक्छा खतम होनी चाहिए सी ब्राति चाय। Division 1 सुष्ड शान्ती च назon